हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Laravel के अंदर View के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा View होता क्या है, कैसे इसको बनाते हैं। और देखो Laravel के अंदर View हम लोग दो तरीके से बना सकते हैं, एक तो मैनुअली फाइल क्रिएट करके, दूसरा command line की हेल्प से। हम लोग दोनों ही तरीके देखेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि एक View को कैसे कॉल करते हैं राउट और controller से, nested View कैसे बना सकते हैं और कैसे इनको कॉल कर सकते हैं, डेटा कैसे पास होता है View के अंदर, और ये कैसे चेक करेंगे कि एक View एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। लास्ट में कुछ Interview Question भी डिस्कस करने वाले हैं। ऑलराइट, सो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि View होता क्या है। देखो ये चीज हमें पता है कि View एमवीसी आर्किटेक्चर का एक पार्ट होता है जिसके अंदर वी डिनोट करता है View को, और View के अंदर हम लोग ना यूआई वाला कोड रखते हैं जो डायरेक्टली यूजर को विजिबल होता है, डिस्प्ले होता है। आप लोग इस डायग्राम के अंदर देख पा रहे होगे हमारे पास तीन चीजें होती हैं। ये एक एंड यूजर है, एक होता है हमारे पास View, एक होता है controller, एक होता है मॉडल। मॉडल के अंदर डेटाबेस और लॉजिकल चीजें रखते हैं, controller कंट्रोल करता है रिक्वेस्ट को, और View जो हमें यूजर को दिखाना होता है एचटीएमएल वाला part, font, colour combination, data जो भी होता है वो View के अंदर रहता है, राइट। सो सबसे पहले रिक्वेस्ट जाती है controller के पास, controller View को दिखाता है डायरेक्टली यूजर को। सो हम लोग कहते हैं कि यूजर के अंदर यूआई वाला पार्ट रखते हैं हमारे Project का। ऑल राइट, और ये हमारी Laravel की प्लेलिस्ट है, 9 पार्ट्स आ चुके हैं, बहुत सारे और पार्ट आएंगे, Interview Question, एग्जांपल्स वगैरह सब कुछ मिलेगा। जॉब के लिए परफेक्ट सीरीज है, पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। ऑलराइट, अब हम लोग चलते हैं हमारे पहले सेकंड क्वेश्चन की तरफ कि इसको बनाते कैसे हैं। सबसे पहले मैं आपको मैनुअली बना के दिखाता हूं, जो मैं आपको पहले बना के दिखा, दिखा चुका हूं, बट स्पेशल View वाला पार्ट है तो एक बार फटाफट से फिर से बना के देख लेते हैं, फिर इसको command line की हेल्प से भी देखेंगे। View हमारे कहाँ रखते हैं हम लोग, जो हमारा मेन फोल्डर होता है उसके अंदर ही हमें एक अलग से फोल्डर दिखता है रिसोर्सेज नाम से, और इसके अंदर व्यूज नाम से एक फोल्डर होता है। इसके अंदर बाय डिफॉल्ट एक view welcome dot blade dot P H P नाम से फाइल बनती है। इसके अंदर खूब सारा कोड होता है जिसको मैंने क्लीन करके बस इतना सा रखा हुआ है। सो, इसके बराबर अगर मैं एक और फाइल बना लूं जिसका मैं यहाँ पे सिंपली नाम रख लेता हूं, let's say home dot blade dot P H P, और इसके अंदर मैं कुछ भी लिख सकता हूं। अभी के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूं होम पेज, राइट। तो ये हमारा एक View बन गया। अब अगर इसको कॉल कैसे करते हैं मैं आपको बताऊंगा, बट पहले command line की हेल्प से भी देख लो कि इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। सो, आ, ये जहां पे आपका Project रन हो रहा है उसी डायरेक्टरी के अंदर बनाना है आपको, और कहीं पे नहीं। आप चाहो तो जो आपका PHP artisan server है उसको एक बार के लिए रोक लो, फिर यहाँ पे लिखो PHP artisan make colon, colon के बाद लिखो यहाँ पे View और View का नाम। जैसे कि मैं यहाँ पे रख लेता हूँ लेट्स से सिंपली अबाउट, राइट। देखो यूजुअली जो View का नाम होता है ना, हम लोग स्मॉल लेटर से स्टार्ट करते हैं, बट आप चाहो तो कैपिटल लेटर से भी कर लो, बट बेटर है कि स्टैंडर्ड ही फॉलो कर लो, बिकॉज इन्होंने जो View वाली फाइल बनाई थी वो भी स्मॉल लेटर से स्टार्ट थी, सो स्मॉल लेटर ही रखो, राइट। तो आपको यहाँ पे ऐसे नहीं बताना कि view dot blade dot P H P, यहाँ पे लिखो जस्ट अबाउट, और ये अपने आप आपका जो view dot blade dot P H P है पूरे एक्सटेंशन के साथ इसको क्रिएट कर देगा। और यहाँ पे इसने थोड़ा सा कुछ डिव वगैरह भी लिखा हुआ है, आप चाहो तो इसको क्लीन भी कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे एच वन टैग लिखो और यहाँ पे लिख सकते हो अबाउट पेज। लास्ट वाले पार्ट के अंदर जो मैंने यहाँ पे controller वगैरह और जो View वगैरह रखे थे वो सब कुछ डिलीट कर दिया है, फ्रेश से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। अब हमारे पास दो View हो गए, एक अबाउट वाला एक होम वाला। इनको कॉल कैसे करेंगे? कॉल करना बहुत ईजी है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, बट अगेन हम लोग फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। वेब डॉट पी एच पी के अंदर जाओ और यहाँ पे सिंपली लिखो राउट कोलन कोलन View और आपका यहाँ पे पाथ का नाम, जैसे मैं यहाँ पे डालता हूँ होम और इसके बाद यहाँ पे डालूंगा यहाँ पे होम और लास्ट में क्या लगा देंगे सेमी कोलन। अब हम लोग आते हैं हमारे ब्राउजर के ऊपर और यहाँ पे लिखते हैं होम। जैसे मैंने होम लिखा यहाँ पे चल नहीं रहा बिकॉज हमने यहाँ पे फाइल क्रिएट करी थी, पीएचपी सर्वर है वो रन करना भूल गए। इसको मैं यहाँ पे रन करता हूँ एंड अब देखो यहाँ पे हमारी होम वाली फाइल क्रिएट हो गई है। सेम इसी तरीके से एक और यहाँ पे आप चाहो तो View बना सकते हो, जिसका मैं यहाँ पे लिखूंगा अबाउट और यहाँ पे लिख दो अबाउट वाली फाइल, ठीक है। सो ये पाथ हो गया, ये हमारी फाइल हो गई। एंड अब हम लोग यहाँ पे अगर अबाउट भी कॉल करते हैं तो ये भी परफेक्टली ओपन हो रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको यही देना, अगर यहाँ पे एबीसी भी दे दोगे ना तो वो भी काम करेगा, वो तो आप कुछ भी दे सकते हो, आपको पता है, मैं आपको बता चुका हूँ राउट वाली फाइल के अंदर, ठीक है। बट ठीक है, थोड़ा मैचिंग नाम देते हैं वो बेटर रहेगा, तो मैं यहाँ पे अबाउट ही लिखता हूँ। कूल, ये चीज़ देख ली हम लोगों ने। अब हम लोग बात कर, अच्छा ये हमने राउट से तो कॉल करते हुए देख लिया, बट इसको controller से कैसे कॉल कर सकते हैं ये नहीं देखा, ठीक है। controller आपको पता है कि हमारे पास ऐप के अंदर एचटीटीपी के अंदर इस यहाँ पे कंट्रोलर्स के अंदर बनता है, लास्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोगों ने बनाया भी था, ठीक है। अब मैंने वो डिलीट कर दिया था, एक बार फटाफट से मैं एक और बना लेता हूँ। सो मैं यहाँ पे सिंपली करता हूँ PHP artisan make controller और यहाँ पे रख देता हूँ मैं लेट से यूजर controller. ये हमारी क्लास बनती है controller की, इसलिए जो फर्स्ट लेटर होता है हम लोग उसको कैपिटल रखते हैं, ठीक है। एक और यहाँ पे controller बन गया, ये वाला यूजर controller, ठीक है। आप इसको कैसे, इसके अंदर आप लोग कैसे एक View को कॉल कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। एक फंक्शन बना लो यहाँ पे, फंक्शन, फंक्शन का नाम आप कुछ भी रख लो, जैसे कि मैंने फंक्शन का नाम रख लिया यहाँ पे होम, यूजर होम लिख देता हूँ, यूजर होम, ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि भाई ये होम ही क्यों बनाया, कौन सा, हर जगह पे होम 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 चल रहा है, राइट। और इसके अंदर मैं यहाँ पे रिटर्न करता हूँ View, ये हमारा View होता है, और इसके अंदर हमारी होम वाली फाइल।
कॉलन के अंदर होम, इस तरीके से, ठीक है, हो गया। अब यहाँ पे हो गया, बट controller को कहाँ से कॉल करना पड़ेगा, अब वेब से। अब आप एक चीज पूछोगे मेरे से यहाँ से कि यार आप ना पहले तो एक controller क्रिएट कर रहे हो, उसके अंदर View कॉल कर रहे हो और controller को फिर यहाँ से कॉल करोगे। डायरेक्टली View यहाँ से जैसे कर रहे हैं ना ऐसे ही रखो ना, क्यों controller के अंदर से क्रिएट कर रहे हो? रीजन मैं आपको बताता हूँ। अभी के लिए तो हम लोग यहाँ से सिंपल स्टैटिक बना रहे हैं View को, बट बहुत बार ऐसा हुआ कि इन View के अंदर में जो डेटा है ना वो डेटाबेस से लेके आना पड़ेगा। तो controller के अंदर सबसे पहले हम लोग मॉडल की हेल्प से डाटा को फेच करेंगे, उसके बाद उसको हम लोग View के अंदर पास कर देंगे। यहाँ पे हम लोग स्टैटिक View तो रख सकते हैं, बट जिनके अंदर डाटा डेटाबेस से कनेक्टेड हो, होके आएगा ना, उसको हम लोग यूजर वाले controller से, controller से ही होके रखते हैं हम लोग, ठीक है। सो अब इसको यहाँ पे कैसे कॉल करना है आपको सिंपल पता है। सबसे पहले नेम स्पेस दे दो। मैं आपको सिंपल तरीका बता रहा हूँ कि सबसे पहले इसको इंपोर्ट करना होता है। आ, ये पहले से इंपोर्टेड है, रीजन बीइंग लास्ट वाली फाइल से मैं इसको हटाना भूल गया। सिंपली आपको लिखो ये एंड देन उसके बाद में हमारे controller का नाम। सो, ये हमारा रहा controller का नाम। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इसको इंपोर्ट कर सकते हो। मैनुअली लिखना चाहो तो भी लिख सकते हो, मैंने आपको सिंपल तरीका बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे लिखो राउट गेट, और गेट के अंदर सबसे पहले आप लोग कौन सा पाथ दिखाना चाहते हो। सो, मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ home, user home, user home, इस तरीके से। और सेकंड पैरामीटर के अंदर एक एरे लेंगे, इसके अंदर मैं यहाँ पे लिखूंगा हमारी क्लास का नाम, इस तरीके से कोलन कोलन क्लास बताएंगे। और सेकंड पैरामीटर के अंदर जो भी हम लोगों ने controller के अंदर फंक्शन बनाया था वो रख देंगे। ये वाला हम लोगों ने बनाया था यूजर होम, ठीक है। यहाँ पे आएंगे, इस फंक्शन को रखा, लास्ट में लगा दिया सेमीकोलन। अब होम वाले के ऊपर तो हम लोगों ने पहले ही कॉल कर रखा है, इसको आप चाहो तो कमेंट भी कर सकते हो, बट यूजर होम के ऊपर भी अब लोग हमारा यही वाला View होगा, होम वाला View कॉल होगा। एक बार के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे लिखता हूँ यूजर होम एंड अच्छा ये यार ये फिर से भूल गया ना, अब हमने controller क्रिएट करा था, एक बार इसको स्टार्ट कर देते हैं एंड देयर वी गो, ठीक है। अभी ये परफेक्टली काम कर रहा है। इसी तरीके से अगर आप लोग एक और यहाँ पे फंक्शन बनाते हो, जैसे कि यूजर अबाउट, ठीक है, इसके अंदर कौन से वाला कॉल कर दो, अबाउट वाला फाइल है उसको कंट्रोल कॉल कर दो। और यहाँ पे आके आप कोई भी एक राउट बना दो, जैसे कि मैं यहाँ पे करता हूँ यूजर अबाउट और यहाँ पे यूजर अबाउट वाला हमारा फंक्शन controller का, ठीक है। और फिर हम लोग यहाँ पे आते हैं, यूजर अबाउट परफेक्टली कॉल हो रहा है, राइट। सो अब तक हम लोगों ने क्या क्या देख लिया, यहाँ तक देख लिया कि View को कैसे कॉल करते हैं राउटर और controller से। Nested View कैसे बनाते हैं। Nested View आप लोग सिंपली जैसे आपने एक View बनाया ना यहाँ पे, तो आप क्या कर सकते हो कि एक और फोल्डर बनाओ यहाँ पे, लेट से मैं यहाँ पे बनाता हूँ एडमिन से फोल्डर, ठीक है, एडमिन यहाँ पे बनाता हूँ एंड देन उसके अंदर कोई भी एक फाइल रख दूंगा जो भी मुझे रखनी होगी, ठीक है। वो आप इस तरीके से बना सकते हो। अब बना के दिखाई देता हूँ एक और फाइल में। इसके अंदर, इसके अंदर मैं यहाँ पे बनाता हूँ लेट से admin home dot blade dot P H P, ठीक है, इस तरीके से बना सकते हो। बट सेम चीज़ अगर आप यहाँ पे बनाना चाहते हो तो ये command line की हेल्प से भी बना सकते हो। सो मैं आपको command line की हेल्प से बना के दिखा देता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगा P H P artisan make view, और View के अंदर सबसे पहले आपका फोल्डर का नाम, जैसे कि आप बनाना चाहते हो एडमिन के लिए एडमिन डॉट होम या फिर एडमिन डॉट लॉगिन बना लेता हूँ, राइट, वो अलग रहेगा बिकॉज होम वाली नहीं तो दो फाइल हो जाएगी। सो मैंने ये करा। अब आप यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे क्या दिखेगा कि View के अंदर एडमिन और इसके अंदर एक लॉगिन वाली फाइल बन चुकी है। अब इसको कॉल कैसे करना होता है, बहुत सिंपल तरीका है। जैसे आपने यहाँ पे एक अबाउट यूजर था तो इसी तरीके से आप लोग कह सकते हो यहाँ पे एडमिन लॉगिन, ठीक है, ये बनाया। और यहाँ पे कौन सा View कॉल होगा, एडमिन डॉट लॉगिन। और वेब के अंदर से इसका राउट क्या बना सकते हो, सिंपली यहाँ पे एडमिन लॉगिन एंड यहाँ पे एडमिन लॉगिन, ठीक है। और अब हम लोग यहाँ पे आएंगे। अच्छा, इस फाइल के अंदर कुछ कोड तो लिखा नहीं हमने, इसके अंदर कुछ लिख देते हैं और यहाँ पे एक कर देता हूँ एडमिन लॉगिन पेज, ठीक है जी। अब हम लोग यहाँ पे आएंगे और सिंपली यहाँ पे क्या लिखेंगे, एडमिन लॉगिन। अरे यार फिर से भूल गए, तीन बार भूल चुका हूँ, सॉरी, हर बार भूल जाते हैं। फाइल क्रिएट कर देते हैं उसके बाद सर्वर स्टार्ट करना भूल जाते हैं। तो ये वाला एडमिन वाला भी पेज ओपन हो गया, कूल। और अगर आपको डायरेक्टली इसको यहाँ से View, इस View को कॉल डायरेक्टली यहाँ से करना चाहते हो तो वैसे भी कर सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, कुछ भी दे दो, जैसे कि यहाँ पे लिख दिया आपने एडमिन, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया, और यहाँ पे कुछ भी जो उसका पाथ था, जैसे कि एडमिन डॉट लॉगिन। तो अगर आप लोग इसको एडमिन के ऊपर भी खोलोगे तो भी यही वाला पेज खोलेगा, राइट। सो हम लोगों ने सारी चीज़ें चेक कर ली। अब इसमें डेटा कैसे पास करते हैं, सारी चीज़ें नहीं, दो तीन चीज़ें रह गई, डेटा कैसे पास करते हैं, राइट, ये चीज़ें देख लेते हैं। सो, एक मैं यहाँ पे करता हूँ अबाउट यूजर है ना, इसके अंदर डेटा पास करके दिखाता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे ये सेम चीज़ मैंने लास्ट वाले पार्ट के अंदर भी दिखाई थी। यहाँ पे ले लेते हैं नेम, कि नेम एक पैरामीटर आएगा, और देन हम लोग जो हमारा controller है इसके अंदर जाएंगे और देन इसके अंदर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, डॉलर नेम, और इसके अंदर यहाँ पे लिखेंगे यूज़र, ठीक है। अब मैं यहाँ पे यूज़र क्यों लिख रहा हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। लास्ट में मैंने यहाँ पे आपको नेम करके दिखा था, और यहाँ पे लिखो डॉलर नेम। तो अब जो ये यूज़र है ना, इसको आप चले जाओ यहाँ पे अबाउट वाले, बिकॉज अबाउट वाला View कॉल हो रहा है तो अबाउट वाले में चले जाओ, और यहाँ पे एक और एच वन करके देखते हो यूज़र नेम इज, यहाँ पे डबल करली ब्रेसेस और यहाँ पे लिख दो डॉलर यूजर, ठीक है। एंड देन इसको कॉल कैसे करना है, यहाँ पे जो हमने बनाया था, क्या बात बनाया था हम लोग, वेब पेज चलते हैं, user about, user about and then यहाँ पे डाल देता हूं मैं Anil, and there we go, यहाँ पे आ गया हमारे पास अनिल, ठीक है। सो यहां से डेटा सबसे पहले कहाँ गया, यहाँ पे इस वाले नेम के अंदर चला गया, इस वाले से फिर कहाँ पे चला गया, controller के अंदर, ठीक है। और controller के अंदर से कहाँ चला गया, हमारे इस वाली View वाली फाइल के अंदर, ठीक है। अब एक छोटा सा टास्क आपके लिए भी है यहाँ पे, अगर आप कोशिश करोगे, जैसे हमने नाम यहां से पास करा ना, इस तरीके से यहाँ पे अबाउट के अंदर आप लोग नाम पास करके दिखाओ मुझे कि यहाँ पे हम लोग कैसे नाम पास कर सकते हैं। One of the previous video के अंदर मैंने आपको ये चीज बताई थी कि कैसे आप लोग डायरेक्टली View के अंदर भी राउटर से ही डाटा को पास कर सकते हो, ये हमने controller की हेल्प से करके दिखा दिया। अब नेक्स्ट चीज जो कि बहुत बार इंटरव्यूज के अंदर पूछी जाती है वो ये है कि चेक कैसे करोगे कि View एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। अब मान लो जो हमारे पास यहाँ पे controller है ना, इसके अंदर आप श्योर नहीं हो कि जो एडमिन वाला लॉगिन वाला पेज है ना वो एग्जिस्ट करता भी कि नहीं करता है। अब हो सकता है एग्जिस्ट करता हो, हो सकता है एग्जिस्ट ना करता हो, तो वो आप कैसे चेक करोगे? सिंपली इसके लिए एक आपका मेथड होता है, बट उसके लिए पहले कुछ आपको ऊपर से इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जाओ, सो यहाँ से ऊपर से इंपोर्ट करो एल्यूमिनाइट, चाहो तो इसको कॉपी कर लो, right, and then support and support होता है, uh, हाँ ठीक है सपोर्ट होता है। उसके बाद में facade and last one is view, ये डाला आपने ऊपर, लास्ट में सेमीकोलन डालना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। देन मान लो आपको यहाँ पे एडमिन वाला चेक करना है, तो सबसे पहले आप सिंपली ये कर सकते हो कि इफ, ठीक है, यहाँ पे View, बिकॉज हमने इसको इंपोर्ट करा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, डॉट View डॉट नहीं आएगा, आप कोलन लगा सकते हो, स्कोप रेजोल्यूशन मेथड भी बोलते हैं इसको, और यहाँ पे कर सकते हो एग्जिस्ट, एग्जिस्ट, राइट, और देन इसके अंदर आपका नाम कि ये अगर एग्जिस्ट करता है तो इसको लोड करवा दो यहाँ पे, एल्स अगर ये एग्जिस्ट नहीं करता तो एको करवा दो नो View फाउंड और समथिंग, ठीक है। तो अभी हमें पता है कि लॉगिन वाला View एग्जिस्ट करता है, सो यहाँ पे करेंगे एडमिन लॉगिन, तो ये प्रॉपरली चल रहा है, ठीक है। बट अगर मान लो एडमिन लॉगिन की जगह पे एडमिन साइन अप चेक करते हैं, हमारे पास साइन अप की बात होती है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा साइन अप, और यहाँ पे भी साइन अप, कि अगर है तो साइन अप कर दो, अदरवाइज नो View फाउंड। तो अब यहाँ पे जाऊंगा तो इसने बोला नो View फाउंड, कि भाई साइन अप वाला नहीं है, लॉगिन वाला ही है हमारे पास, तो ठीक है। तो मैं इस कोड को एक बार के लिए यहाँ पे इसको रन करके दिखाता हूँ, परफेक्टली काम कर रहा है। एंड देन इसको कमेंट करके यहाँ पे कोड रख देता हूँ, बिकॉज ये वाला कोड आपको गिटहब के ऊपर मैं पुश करके दूंगा और ताकि आपको सारा का सारा कोड मिले, राइट। अच्छा, Interview Question, Interview Question की बात करते हैं। पहली चीज View पूछ सकते हैं क्या होता है, कमांड पूछ सकते हैं View की कमांड कैसे बनती है, नेस्टेड नेस्टेड View क्या होते हैं, कैसे इनको क्रिएट कर सकते हैं, ये चीज पूछी जा सकती है। कैसे चेक करेंगे कि View एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट Interview Question बनते हैं जो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। आई होप आपको यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। कुछ डाउट है, कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछो। एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। ये आपके लिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thanks guys.